और दस साल जो प्रधानमंत्री जी के रूप में होदी जी ने काम किया इसमें हर ख्षेत्र में युगांत कारी परिवर्तन करने का काम उनके नेत्रुतों में भाजपा NDA सरकार ने किया है और देश की जनता का जनादेश उसको एकनोलेज करता है इस पर मजबूत ठपा लगा और आज यह पवित्र जगा जहां हमारे समविधान का निर्मान हुआ वो समविधान सदन के अंदर हम जो लोग फैसला करने जा रहे हैं वो आजाद भारत के इतियास का एक इतियासिक फैसला है कि शाठ साल के बाद तीसरी बार कोई व्यक्ति लगातार प्रदान मंत्री बनने जा रहा है वो हमारे नेता नरेंद्र मोडी है इसलिए मैं भारतिय जनता पार्टी के करोडों कारेकरताओं की और से देश की जनता की और से और NDA के सयोगी दलों की वर से ये तीनों प्रस्ताव जो स्रिमान डाधनाच सिंग्जी ने रखे हैं इनका मन पूर्वक समर्थन करता हूँ और मैं आशा करता हूँ कि आप लोग भी समर्थन